हाय एवरीवन, आज फिर से हम कंटिन्यू करने वाले हैं Ring Theory. और प्रीवियस वीडियो में हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है Ring Theory के डेफिनेशन एंड जो सेकंड पार्ट मैंने बनाया था Ring Theory के कुछ क्वेश्चन लिए थे जो मैंने करवाया था, जो इंपॉर्टेंट थे, कई बार एग्जाम में पूछे भी गए थे, ठीक है। तो आज हम बहुत इंपॉर्टेंट करने वाले हैं। आप अपने अनुसार से मैच कर लेना क्वेश्चन से कितनी बार पूछा गया है। आज हम करने वाले Ring Theory की जो प्रॉपर्टी होती है वो मैं करने वाला हूँ, और आप देख लेना कि कितनी बार वो क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पूछा गया है, ठीक है। I hope आपको सब कुछ पिछले वीडियो में जो बताया गया था समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो कमेंट करिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज हम पढ़ने वाले हैं Properties of Ring. Ring की जितनी प्रॉपर्टी है उसके बारे में स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर आप B.sc.2nd Year में वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि बहुत से लोगों के पास पहुंचे वीडियो, सबकी हेल्प हो सके, क्योंकि इस समय पॉसिबल नहीं है कि कोचिंग क्लासेस स्कूल सब कुछ बंद है, ठीक है। तो सबको ये बेनिफिट मिले और बिल्कुल फ्री है, कोई इसके लिए आपको चार्ज नहीं देना है। चलिए शुरू करते हैं, चलते हैं अपने व्हाइट बोर्ड पे। तो आ गए हम अपने व्हाइट बोर्ड पे और हम देखेंगे ये जो आज Ring Theory की जितनी प्रॉपर्टी है इसको हम करने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये कई बार आपके एग्ज़ाम में ddu gkp and SU में पूछा गया, रिसेंटली भी पूछा गया था, ठीक है। तो आप मैच कर लेना अपने अनुसार से ये कितनी बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसको करने वाले हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट इसमें देखिए Properties of Ring. Let R plus dot be a ring. R जो है नॉन एम्प्टी सेट है, पिछले बहुत वीडियो में हम इसके बारे में बात करते चले आ रहे हैं। एक रिंग है, then A B C जो है इसी एल से हम एलिमेंट ले रहे हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि A dot zero is equal to zero dot A is equal to zero, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। ए कहाँ से लेना है, रिंग से लेना है। उसके बाद सेकंड कर रहा है A dot minus B is equal to minus A dot B is equal to minus dot A dot B. A B आपको ध्यान रहे कि रिंग से ही लेना है, इसे एलिमेंट लेना है। और थर्ड रहा है minus A dot minus B is equal to A dot B. Fourth A dot B minus C is equal to A dot B minus A dot C. इसी में सेकंड पार्ट इसका है B minus C dot A is equal to A dot B dot A minus C dot A, ठीक है। तो एक एक करके हम इसको प्रूव करेंगे। और ध्यान रहे आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ, G K P, D D U, G K P and SU में ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, आप मैच कर लेना अपने अनुसार से, ठीक है। तो आज हम इसी को कर इसका कंसेप्ट पूरा हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट इसका करेंगे, एक एक करके हम करेंगे। तो चलिए हम फर्स्ट पार्ट इसका करते हैं। फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, ए डॉट ए अगर हम रिंग से लेते हैं और डॉट जीरो करें तो ये जीरो के इक्वल आना चाहिए, या जीरो डॉट ए करें तो। तो कैसे इसको हम प्रूव करेंगे, चलिए देखते हैं। A dot zero equal to A dot zero plus हम जीरो कर सकते हैं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, इस ए से मल्टीप्लाई करना है, यानी ए डॉट जीरो और ए डॉट जीरो, ठीक है। ये कैसे हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, यहाँ पर लिख सकते हैं आप distributive law, by distributive law से ये हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं। Okay, therefore, therefore A dot zero plus A dot zero equal to हम लिख सकते हैं ए डॉट जीरो, इस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि अगर किसी भी एलिमेंट में ग्रुप की प्रॉपर्टी है नहीं कि, कि अगर हम एक एलिमेंट उसमें ऐड करते हैं जीरो, एडिशन के रिस्पेक्ट में अगर जीरो की आइडेंटिटी है तो क्या करते हैं, किसी भी एलिमेंट में आप मल्टीप्लाई करें जीरो से क्या आएगा, वही आने वाला है। ओके, तो ये हो जाएगा आपका। यहाँ से हेंस हम कह सकते हैं कि A dot zero equal to क्या आ जाएगा, जीरो। लेफ्ट, यहाँ पर लिख सकते हैं left cancellation, cancellation law of addition, addition in a group, ठीक है, यहाँ से। अब सिमिलरली आप जीरो डॉट ए बी को भी ऐसे प्रूव कर सकते हैं। Similarly zero dot A equal to भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जैसे हमने यहाँ पर प्रूव किया हुआ है। तो आपको क्या करने कर लेना है, यहाँ पर, यहाँ पर जीरो इंटू ए कर लेना है, उसको ऐसे ही जैसे हमने प्रोसेस किया है वैसे कर लेना है, ठीक है। तो ये रहा इसका फर्स्ट पार्ट। चलिए हम सेकंड पार्ट इसका देखते हैं। तो आइए सेकंड पार्ट इसका हम प्रूव करते हैं, ठीक है। We have A dot minus B is equal to A dot minus B plus A dot B, ठीक है, equal to A dot minus B अब प्लस बी, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब मल्टीप्लाई करोगे आप इसको तो माइनस ए बी आएगा, अब minus A B plus A B से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ भी क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो दोनों बोथ साइड इक्वल्स हैं, ठीक है। यहाँ पे यहाँ भी लिख सकते हैं आप डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से, ठीक है। अब यहाँ से क्या आएगा, ए डॉट क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ए डॉट जीरो यानी zero by one, by first property से आप लिख सकते हैं, ठीक है, अभी जो मैंने प्रूव किया हुआ था, ठीक है। Therefore, therefore A dot minus B is additive inverse, additive inverse of A dot B. जो ये ए डॉट माइनस बी है ना, ये एडिटिव इनवर्स है ए डॉट बी का, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, hence A dot minus B is equal to क्या हो जाएगा, माइनस ए डॉट बी, कोई दिक्कत, ठीक है। सिमिलरली आप ऐसे ही प्रूव कर सकते हैं जो उसका सेकंड पार्ट है, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैंने क्या लिया था, माइनस बी लिया था, तो आपको ये पार्ट यहाँ पर राइट कर लेना है और फिर उसको प्रूव कर लेना है सिमिलरली। तो यहाँ से हम सिमिलरली, सिमिलरली, अ, यहाँ पर क्या कर सकते हैं, minus A dot B is equal to minus A dot B prove कर सकते हैं। कुछ नहीं करना है, यानी यहाँ पर बी, अ, क्या लिया था, यहाँ पर माइनस बी लिया था, ये पार्ट यहाँ पर हमने लिया था, कंसिडर किया था। अब आपको क्या करना है, ये पार्ट यहाँ पर कंसिडर कर लेना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये सेकंड पार्ट कई बार एग्जाम पूछे गए, एक बार ध्यान से देख लेना इसको आप। चलिए थर्ड पार्ट करते हैं। चलिए इसका हम थर्ड पार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, minus A dot minus B equal to हम क्या लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इससे। अभी अभी हमने पढ़ा है, प्रॉपर्टी सेकंड पढ़ा था कि अगर ए डॉट माइनस बी हो तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, उसको हम लिख सकते हैं माइनस ए डॉट बी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ से हम यहाँ पर ये यूज करने वाले हैं, यूजिंग सेकंड, यहाँ पर लिख लीजिए यूजिंग सेकंड, ठीक है। तो जब यहाँ पर यूजिंग सेकंड करेंगे आप तो क्या आएगा, माइनस, और ये जो प्रॉपर्टी यहाँ पर लगा दीजिए तो माइनस ए डॉट बी, ठीक है। अब देखिए ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका जो थर्ड प्रूफ था उसके का ये आपका प्रूफ हो गया। तो ये था आपका थर्ड पार्ट। अब हम करेंगे फोर्थ पार्ट। चलिए फोर्थ पार्ट करते हैं। फोर्थ पार्ट में दो पार्ट हैं, तो चलिए फर्स्ट पार्ट करते हैं। A dot B minus C करें और इसमें हम ऐड कर दें सी, तो उसको हम लिख सकते हैं कैसे, A dot B minus C plus C कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि जब हम मल्टीप्लाई करोगे तो यही आने वाला है, ठीक है। अब इन दो मल्टीप्लाई करोगे ना तो यही आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अब क्या होगा, देखिए यहाँ पर ए डॉट, अब ये कैंसिल होके क्या आएगा, बी प्लस जीरो आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। तो ए, ए डॉट बी आपका इजीली आ गया, यानी और A dot B minus C is equal to क्या हो गया वहाँ से आपका A dot B minus A C, जो ये ए सी था इसको हमने राइट साइड में कर लिया, ठीक है। और देखिए हमारा ये प्रूफ आ गया फर्स्ट पार्ट। अब सेम आपको क्या करना है, सेकंड पार्ट के लिए भी ऐसे ही कर लेना है। सेकंड पार्ट के लिए भी आपको क्या करना है, ऐसे ही कर लेना है। ए सी आप ऐड कर लीजिएगा इसमें, ठीक है, सिंप्लीफाई कर लीजिएगा। तो सिमिलरली यहाँ से क्या जाएगा, सिमिलरली सेकंड पार्ट भी क्या जाएगा, B minus C into A equal to B into A minus C into A हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका प्रूफ हो गया, प्रूफ हो गया। तो आज हमने यही किया कि जो Ring Theory के जितने प्रॉपर्टी थी वो मैंने करा दिया। और भी आपके बुक में एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, करिएगा, कहीं प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट करेंगे। बस आपके बुक में यही आपका यूज करके प्रूव करना है, जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है बस प्रॉपर्टी यूज करके आपका क्वेश्चन को करना है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक अगर आप वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे आप और भी स्टूडेंट जो B.sc.(2nd Year) में हैं उनको बेनिफिट मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू, बाय बाय।